हेलो फ्रेंड्स वेलकम वेक टू माई चैनल आज हम बनाएंगे रवा अपा बहुत ही सिंपल रेस्पी है बच्चों के टिफ़न वॉक्स के लिए परफेक्ट रेस्पी है और बच्चों को ये पसंद भी काफी आती है तो इसको बनाने के लिए मैंने सबसे पहले एक कटोरी रवा ले रखा याने सूजी और उसी की आदा हमको लेना है दही तो मैंने एक छोटी कटोरी दही ले रखी है और बाकी वेजटेवल आप अपने हिसाफ से ले सकते हैं जो भी आपको पसंद हो बिंस ले सकते हैं सिमला मिर्च ले सकते हैं जो भी आपके बच्चों को ये आ दही एड़ कर देंगे आदा छोटा चमज काली मिर्च पाउडर एड़ कर देंगे यह आपको मार्केट में इसली मिल जाएगा आदा छोटा चमज नमक एड़ कर देंगे और उसके बाद पिंच भर हल्दी एड़ कर देंगे आप चाहे तो हल्दी को स्किप कर सकते हैं और आदा चमज के बराबर ही धनिया पाउडर, आदा चमज, चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा में इसमें काला नमक भी डाला है अगर आपको पसंद नहीं हो तो आप स्किप कर सकते हैं अब जो भी वेजटेबल आप डालना चाहते हो तो उनको भी यहाँ पर एड़ कर सकते हो हरी मिर्च हमें अभी एड़ नहीं करनी है तो थोड़ थोड़ा पानी डालके हम इसका अच्छा सा एक बैटर बना लेंगे फ्रेंड्स हरी मिर्च चाहे तो आप अभी भी एड़ कर सकते हैं बट मैं इसको तड़का में एड़ करूँगी तड़के में हरी मिर्च अच्छे से पक जाती है तो बच्चों को खाने में आसानी होती है तो फ्रेंड्स आप इस रेस्पी को बच्चों के टिफन वाक्स में दे सकते हैं वो टिफन को फिनिस करके आएंगे उनको बहुत पसंद आएगा 15 मिनट के लिए रेस्ट पे रख लेंगे बैटर को इधर हम तड़का रेडी कर लेते हैं सरसो का तेल ले रखा मैंने डेड़ चमच उसमें आधा चमच मस्टर स्टीट डाल दिये और आधा चमच जीरा डाल दिया है अच्छे से जैसे ही ये जीरा और मस्टर स्टीट हो जाए तो हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्ची कट करके अगर आपके बच्चों को हरी मिर्ची पसंद नहीं है तो आप इसकीप कर सकते हैं फ्रेंट्स ये रेस्ट बच्चों को ही नहीं बड़ों को भी बहुत पसंद आती है अब हम तड़के में एड़ कर देंगे हरी मिर्च जो हमने कट करके रखी हैं आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा हरी मिर्च ले सकते हैं अब हम इसमें एड़ कर देंगे कड़ी पत्ता कड़ी पत्ता को एड़ करते ही तुरंत कैस को बंद कर लेंगे और अब इस बैटर में इस तढ़के को एड़ कर लेंगे फ्रेंट कड़ी पत्ते का color चेंज नहीं होना चाहिए अगर चेंज हो जाए तो communicny नहीं लगता फिर इसलिए कड़ी पत्ता डालने के बाद Gas की flame को off कर देना चाहिए तड़के को अच्छे से मिला लेंगे बैटर में और बहुत ही खुस्बुदार बैटर बनके रेडी हुआ है यहाँ पे हम थोड़ा सा इनो डाल देंगे आधा पैकेट क्योंकि बैटर हमने कम बनाया है और पानी डाल के इसको एक्टिवेट कर लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हमको तुरंत ही अपे बना देने हैं तो फ्रेंट्स मैंने गैस में यह अपे का बरतन चड़ा लिया है और वो हलका सा गरम हो गया है तो मैं ऑईल से अच्छे से इसे ग्रीज कर लूँगी और थोड़ा थोड़ा एक एक चमत सारे खांचे में भर दूँगी इस तरह से आपको अपे का बैटर जो है बहुत ज़ादा नहीं भरन है क्योंकि यह फूलते हैं तो फ्रेंट यह रैसिपी ना बनने में बहुत आसान है बहुत जट पर बन के रिडियो हो जाती आपको मुस्किल से चार से पांच मिनट लगेंगे इसको बनाने में और यह बन के रिडियो हो जाएगी बच्चों को बहुत पसंद आती है तो आप एक बार इस तरह से ज़रू ट्राइ करिएगा तो फ्रेंट सबको फिल करने के बाद हम एक मिनट के लिए इसे ढख देंगे एक मिनट बाद चेक करेंगे तो यह देखिए बहुत अच्छे से हमारे अपके बन के रिडियो होए हैं अब इनको हम पलट लेते हैं बहुत ही टेस्टी अपके बन के रिड़ी होई हैं बहुत कम टाइम में तो चलिए अब हम इनको निकाल लेते हैं प्लेटिंग कर लेते हैं गैस की फ्लेम को मैंने आफ कर लिया है तो friends आप इनको enjoy कर सकते हैं अपने मन पसंद चटनी के साथ या sauce के साथ मुझे ये sauce के साथ मेजे और मेरे बेटे को काफी पसंद है तो हम इने सॉस के साथ लेंगे फ्रेंड्स आपको अगर रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा अपने फैमिली फ्रेंड में वीडियो को सेर भी करिएगा चैनल पर फर्स टैम विजिट कर रहे हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके वै बाइब ये मता दी